ऐदी के पत्ते के पकॉड़ यहां बहुत पसंद सब्सक्रार 32 candy टो इसको हमने अच्छी तरह से पहले तोड़ लेना है उसके बाद सफाई से तोड़ेंगे ताकि कोई भी पता फट नहीं जाए तो इस तरह से बहुत हेल्दी से पत्ते इस बार हुए हैं बारिश कम हुई है लेकिन फिर भी अच्छ है तो चलिए इनको तोड़ते हैं मसाला उसके लिए मैंने चार पंच कठी है जो लसुन की ले ली है इसके ब पारा सुकी हुई लाल मेच थोड़ी सी पुदीने की पत्तियां हमने डालनी है थोड़ा सा पानी आड़ करेंगे अब इसको पीसेंगे इसका अच्छा सा एक पेस्ट बन चुका है धाई सो ग्राम के क्रीब हम बेसन लेंगे अब इस मसाले को पीसेवे मसाले को इस बेसन में डाल लेना है थोड़ा सा पानी आड़ करेंगे अब सूखे मसाले जाएंगे सबसे पहले दो से तीन चम्मच नमक डालेंगे एक बड़ा चम्मच हल्दी गरम मसाला थोड़ी से रच चली पाउडर क्योंकि अल्रेडी हमने मिर्चीस में डाल दी है थोड़ा सा जीरा डाल देंगे अच्छे से मिक्स तोड़ी लेके आई हो अब इनको करेंगे अच्छे से वाश ताकि जो भी इसके उपर डस्त है वह सारी ही उतर जाए और बहुत स्वच पाड़ी नमाली करेंगे इनको दोएंगे के वाश करके लेके आई हूं इनको अख बार के उपर हमने जो मेरा पेस्ट मनाए हो था विल्कुल रैडी हो चुका है तो अब इसको हम पत्तों को कोट करेंगे तो सबसे बड़ा पता हुने में सबसे पहरी इसको भी इसमें से कट लगाना है करेंगे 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 अब इनको मैंने धागे के साथ सिक्योर कर लेना है ताकि ये जब हम इनको स्टीम करेंगे तो ये खोल नहीं जाएं तो अच्छी तरह से इनको थोड़ा सा ज्यादा धागा लगा के हमने रोल कर लेना है तो बिल्कुल अब रोल है वो तियार हो चुके हैं अब इनको करेंगे हम अस्टीम इस पर रत्रोंगे कुकर एक गिलास के क्रीब हमने इसमें पानी डाल देना है अब इसमें एक स्टैंड रख देंगे स्टैंड के उपर एक प्लेट रखेंगे इस तरह से तीने रोल को इसमें सिबसे पहले छोटे वाले रोल को रुखेंगे हम इसको भी बीच में सेट कर देना है तो यह तीने रोल है इसमें आ चुके हैं अब कुकर को हमें बंद कर देना है और इसको दो विसल आने तक पका लेना है तो दो विसल अब आ चुकी है आप गैस को बंद कर देंगे और इसको दस मिनट के लिए ऐसे ही रहने देंगे उसके बाद कुकर को ओपन करेंगे फिर हम अरभी के पत्ते के जो पोकाड़े हैं देखेंगे वह पक चुके हैं तो च चलिए इसको अभी 10 मिनट के लिए रुखते हैं इसमें हमने चाकू है इस तरह से डाल देना है अंदर तक चाकू गया है तो यह देखें बिल्कुल ही साफ निकलने वाला है चाकू इसमें बेसन की कोई कोटिंग नहीं आ रही है इसका मतलब है हमारे अरभी के पत्ते के पक को खो चुके हैं तो अभी इसको 10 मिनट के लिए हमने फ्रिज में रखना है क्योंकि यह बहुत ज्यादा गारा में है तो अराम से इनको हमने निकालना है कि इसको यह से रखना है कि अब आख रहे हैं दस मिनट के लिए कि अब एक पैन लेंगे कि इसमें डालेंगे थोड़ा सा रिफाइंड ओई अब यह भी बिल्कुल ठंडे हो चुके हैं फ्रिज में से मैंने निकाल लिए हैं तो इन रूल को हम कट करेंगे कि अब आख झालेंगे कर दो दो कि अब आख झालेंगे पूरे चित्रा सी क्रिस्पी हो चुके हैं अब इनको हम करेंगे सब चलिए इनको डाल करते हैं की प्लेटिंग स्वास के साथ